Good morning class fourth. How are you all? I hope you all are good. Welcome again Hindi grammar online classes. Students आज हम हिंदी ग्रामर में दयालु सिद्धार्थ की कहानी के बारे में पढ़ेंगे। तो सभी बच्चे जल्दी से अपनी बुक ओपन कीजिए। Hindi grammar page number sixty eight कहानी दयालु सिद्धार्थ। सिद्धार्थ नाम का एक लड़का था, उसने कैसे हंस पर दया करी, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे और इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है वो हम समझेंगे। ओके, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। यह प्राचीन समय का प्रसंग है। प्राचीन समय मतलब पुराने समय की बात है। देवदत्त जंगल में अपने शिकार की खोज में भटक रहा था। देवदत्त नाम का था एक लड़का, वह शिकार की खोज में भटक रहा था। उसे एक पेड़ की डाली पर सुंदर हंस बैठा हुआ दिखाई दिया। क्या दिखाई दिया? सुंदर हंस बैठा हुआ दिखाई दिया। उसने तीर से उस पर निशाना साधा, मतलब लगाया, निशाना लगाया। हंस खतरे को भांपकर वहां से पहले ही उड़ गया, मतलब उसे पता चल गया हंस को और वो पहले ही उड़ गया और उसके निशाने से बच गया। देवदत्त का निशाना चूक गया। फिर उसने उड़ते हुए हंस का पीछा किया। हंस उड़ा तो देवदत्त ने उसका पीछा शुरू किया। हंस पास ही बह रही एक नदी के पास जा पहुंचा। जंगल के पास एक नदी बह रही थी, हंस वहां पर जा पहुंचा। देवदत्त भी पीछा करते हुए वहां आ पहुंचा। उसने तुरंत उड़ते हुए हंस पर तीर चला दिया। क्या करा उसने? देवदत्त ने उड़ते हुए हंस पर तीर चला दिया। तीर हंस को लग गया। वह घायल होकर नीचे गिर गया। ये हंस था, देवदत्त ने तीर चलाया और वह घायल होकर नीचे गिर गया। उसी स्थान पर सिद्धार्थ नाम का एक बालक जंगल में जड़ी बूटियां हाथ में लिए दूसरी जड़ी बूटियों को जड़ी बूटियों की खोज में नदी किनारे घूम रहा था। क्या हो रहा था वहां पर? सिद्धार्थ नाम का एक बालक जंगल में जड़ी बूटियां ढूंढ रहा था।
उसने हंस को गिरते हुए देखा तो वह उस ओर भागा और हंस के शरीर से तीर निकाल लिया। हंस को क्या किया उसने? सिद्धार्थ ने अपनी गोद में ले लिया और उसका तीर निकाल दिया। उसकी घायल दशा देखकर वह बहुत दुखी हो गया। वह हंस के घावों पर पेड़ पौधों से प्राप्त जड़ी बूटियों का लेप लगा रहा था। जो उसके पास जड़ी बूटियाँ थी, वह उससे उसका लेप लगा रहा था। इतने में देवदत्त हंस को ढूंढते हुए वहाँ तक आ पहुँचा और सिद्धार्थ से कहने लगा, कौन आ गया? देवदत्त आ गया सिद्धार्थ के पास और क्या कहने लगा, यह हंस मेरा है, मैंने इसका शिकार किया है। देवदत्त ने कहा, इसे मैंने साधा है, इसका मैंने शिकार किया है तो यह मेरा है, इस पर मेरा अधिकार है। सिद्धार्थ ने कहा, मैंने इस हंस की जान बचाई है, इसलिए यह हंस मेरा है। दोनों में वाद विवाद बढ़ गया। फिर दोनों न्याय के लिए राजा के पास गए। कहाँ गए? राजा के पास। राजा के दरबार में राजा को दोनों ने अपना पक्ष रखा। क्या करा? वे राजा के दरबार में गए और राजा को दोनों ने अपना पक्ष रखा, मतलब अपनी अपनी बात बताई। राजा ने कहा, मेरा निर्णय यह है कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। राजा ने क्या कहा? मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है, अतः यह हंस सिद्धार्थ का है। सिद्धार्थ हंस को अपने पास पाकर बहुत खुश हुआ। देवदत्त को यह निर्णय मानना ही पड़ा और देवदत्त को क्या मानना पड़ा? राजा की बात माननी पड़ी। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली? इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें भी दूसरों पर दया दिखानी चाहिए। ओके, सबको समझ आया? ओके स्टूडेंट्स, हमारी यह कहानी यहीं कंप्लीट हुई। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आप इस कहानी को अपनी नोटबुक में नीट एंड क्लीन वॉक करेंगे, ओके, और टू टाइम्स रीडिंग करेंगे। Okay, bye bye all of you.